स्वागत है आपका Sports Hour पर, मेरा नाम है आकाश और आज हम बात करेंगे राजस्थान के रजवाड़ों के बारे में। इस बार कितनी सॉर्टेड इनकी ये टीम लग रही है ipl 2024 के लिए। देखिए, आईपीएल मिनी ऑक्शन जब होना था तो ज्यादातर स्लॉट्स आपके कंप्लीटेड थे, मतलब आपको कुछ ज्यादा खरीदना नहीं था, आपके पास पर्स रिमेनिंग ही नहीं था। मतलब राजस्थान ने सोचा कि हमें बस फाइन ट्यून अपना कॉम्बिनेशन करना है, एक स्पेशल टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हमें चूज करना है, जो हमने टॉम कॉलर कैडमोर में वहां पर देखा, एक बहुत ही जबरदस्त बैटर है भाई, टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट है। और कहीं ना कहीं इनकी ऑक्शन स्ट्रेटेजी यही थी, हमें टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट चूज करने हैं, एक इंडियन डोमेस्टिक ऐसा बैटर चाहिए जो मिडिल ऑर्डर में धमाल मचा सके। उसके लिए आपने शुभम दुबे पर करीबन 6 करोड़ रुपए खर्च दिए। दुनिया ने एकदम से स्क्रॉल करा, आ, सर्च करा गूगल पर, भाई शुभम दुबे कौन है, और पता चला भाई ये खिलाड़ी डिजर्व करता है 5.80 करोड़ रुपए, 5.80 करोड़ रुपए का ये प्राइस टैग जो इन पर लगा वो इन पर पूरी तरीके से जचता है। आपको बताएंगे इस खिलाड़ी के बारे में भी। विदर्भ का ये स्पेशल एक लेफ्ट हैंडर बैटर है जो पावर हिटिंग करता है और कहीं ना कहीं देखिए पहले से ही नहीं बात करनी चाहिए, कभी टोक लग जाए, लेकिन he is a special player. जैसे आप तिलक की बात कर रहे थे, नेहल वधेरा की हमने बात करी, रिंकू का जिस तरीके से आपने देखा सच अ रेवलेशन केकेआर की तरफ से, तो ये उन स्पेशल डोमेस्टिक टैलेंट्स में से है जिसके बल्लेबाजी आने वाले समय में आपको बहुत ज्यादा इंप्रेस करते हुए नजर आ सकते हैं ये, और आपको मोस्ट लाइकली ये काफी इंप्रेस भी कर सकते हैं आने वाले जब भी मुकाबले इनको मिले। लेकिन किस तरीके से इनका ये Squad लग रहा है, कितनी कंप्लीटेड ये टीम लग रही है, वो हम चर्चा करेंगे। क्योंकि देखिए पर्स तो रिमेनिंग ज्यादा नहीं था, लेकिन ऑलरेडी सबसे बड़ा सवाल ये था, जब आपका मेगा ऑक्शन इससे पहले हुआ था और जब हमने इस टीम की 11 बनाई तो आप सोचने पर मजबूर हो गए भाई ये टीम टाइटल क्यों ना जीते। जो आपने देखा ना भाई इससे पहले वाले सीजन तेईस से पहले हम जब जब देखा था भाई फाइनल भी किया संजू सैमसन के इन शेरों ने, लेकिन आप मान रहे थे कि भाई इस टीम में कमी क्या है, मिडिल ऑर्डर में इंडियन इंडियन बैटर्स का ना होना, क्योंकि बॉलिंग में आपके पास जब Boult, Zampa, Yuzi, Ashwin and then Indian bowlers की आप संदीप, अब आपने आवेश रख लिए हैं, प्रसिद्ध कृष्णा, तो मतलब आपको कुछ कमी नजर नहीं आई। बैटिंग में आपके पास जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल जैसा स्टार्ट, सबसे धमाकेदार ओपनिंग प्लेयर्स में से एक, अगर आप कुछ भी इमेजिन करना चाहो तो। यशस्वी का पिछला सीजन आपने देखा ही है। उसके अलावा आपके पास संजू सैमसन जैसे क्लास का एक कप्तान, और जिनकी बैटिंग सब जानते हैं, पता नहीं वो ही never lives up to the expectation, जो उनसे उम्मीदें हैं वो बहुत ज्यादा हैं, उन उम्मीदों को मैच नहीं कर पाते। लेकिन उसके अलावा रियान पराग ने अभी इस मैच में आग लगा के रख दी भाई, हर मैच में 50, हर मैच में 50, पता नहीं राजस्थान के लिए क्यों नहीं करता। ध्रुव जुरेल एक धमाकेदार खिलाड़ी बनकर उभरा, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर उसने एक अलग ही जगह बना ली अपनी।
तो टीम कंप्लीटेड लगती है। हैटी, शिमरन हेटमायर को मैं कैसे बोल सकता हूं, तो टीम आपको कंप्लीट लगती है, लेकिन क्यों ये कंप्लीट असेंबल नहीं कर पाते कि यार मिडल में भी आपके पास बॉलर्स होने चाहिए और मिडल में आपके पास बैटर्स होने चाहिए, मल्टी यूटिलिटी प्लेयर्स होने चाहिए। तो किस तरीके से इनका ये Squad लग रहा है भाई? Squad पहले भी मजबूत था और अभी भी मजबूत ही है। आपने जो खिलाड़ी एडिशंस करे हैं, रॉवमैन पॉवेल 7.40 करोड़, देखिए होल्डर रिलीज हुए थे तो उनकी जगह आपको एक, एक पावर पैक प्लेयर चाहिए। Rovman Powell he can play that utility, लेकिन वो देखना पड़ेगा कि आपके चार ओवरसीज वाला कॉम्बिनेशन क्या बनता है। आइदर आप जैम्पा को ना खिलाओ तो आपके पास बोल्ट एक ओवरसीज फास्ट बॉलर है, देन आपके पास जॉस बटलर है, शिमरन हेटमायर है, तो आप रॉवमैन पॉवेल के साथ जाओगे बीच में। इस तरीके से आप अपनी बैटिंग बहुत ज्यादा मजबूत कर लोगे, क्योंकि इंडियन बैटर्स भी तगड़े हैं, ओवरसीज बैटर्स भी तगड़े हैं। उसमें आप टॉम कॉलर कैडमोर का नाम मत भूलिएगा। ये 40 लाख आपको कम लग रहा होगा, कोई खिलाड़ी आपने भर लिया, नहीं, इस खिलाड़ी ने दुनिया भर की टी ट्वेंटी लीग्स में आग लगा रखी है और ये खिलाड़ी ऐसा है जो धमाल मचा सकता है आईपीएल में अगर अपनी पर आ गया तो। तो टॉम कॉलर कैडमोर जैसे इन्हें कहा जाता है टीकेसी, ये खिलाड़ी ऐसा है, he is a very smart buy. एक और खिलाड़ी का मैं नाम लूं तो आपके पास ट्रेंट बोल्ट का एक बैकअप है, नैंड्रे बर्गर। इसको अभी आप साउथ अफ्रीका दौरे पर ही आपने देख लिया, क्या व्हाइट बॉल क्या रेड बॉल, भाई बर्गर ने अच्छे अच्छों को पिज्जा खिला दिया है। बहुत जबरदस्त बॉलर है, बहुत क्वालिटी बैट मैं कहूंगा 50 लाख रुपए में दुनिया खुश हो गई होगी यार हम पे तो ये है, मधुशंका है, कोइट्जे है। Nandre Burger is a very special talent और वो अभी आपने रिसेंटली इस टेस्ट सीरीज में देख भी लिया है, जो पहली उनकी आउटिंग थी, बहुत जबरदस्त गेंदबाजी उन्होंने करी। तो बड़े स्मार्ट ऑक्शन पिक्स जो इनको चाहिए थे। शुभम दुबे का नाम लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। दुनिया बात कर रही है समीर रिजवी आठ साढ़े आठ करोड़ रुपए और अलग अलग खिला, कुमार कुशाग्र उनकी बात कर रही थी दिल्ली कैपिटल्स। तो ये शुभम दुबे कौन है भाई डोमेस्टिक में से? तो इनके बारे में अगर मैं आपको बताऊं, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी चाहे हो तो उसमें इस खिलाड़ी ने भाई 180-90 के स्ट्राइक रेट से रन बनाए। माइंड यू बहुत इंपैक्टफुल रन खेले हैं, क्लीन हिटिंग करता है, प्रॉपर हिटर, प्रॉपर हिटर है, कोर स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा मजबूत है, खड़े खड़े छक्के मारता है, तो टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट है और आई थिंक आपको हैंडी बॉलिंग भी करके दे देगा पार्ट टाइमर्स। तो मुझे लगता है इज अ कंप्लीट प्लेयर आपके लिए। अगर इस तरीके का खिलाड़ी मेरी तो 11 में फीचर करे वैसे तो, अगर रियान पराग नहीं जस्टिफाई कर रहे हैं अपना रोल, वरना ये आपका इंपैक्ट प्लेयर तगड़ा हो जाएगा। तो बैटिंग आप देखिए कितनी फायर पावर ऐड कर ली है, रॉवमैन पावल भी हैं, टी के सी हैं, शुभमन, शुभम दुबे हैं। तो ये माइंड यू जितने पैसे थे उस हिसाब से बहुत जबरदस्त पिक्स रही हैं rajasthan royals की। ऑलरेडी जो स्टेबल, पर इसमें आपको कमी क्या दिखती है, Samson, Buttler, Hetti, Yashasvi Jaiswal, power pack चार बल्लेबाज, इनमें से मैं इन दो को ऐड कर दूं, पावल और दुबे, या फिर दुबे और टॉम कॉलर कैडमोर, कितना जबरदस्त छह बंदों का ग्रुप हो गया, सॉर्टेड पूरी चीजें, आपको कुछ ऐसा लग ही नहीं रहा कि मिसिंग क्या है। एंड देन आपके पास इतनी तगड़ी बॉलिंग लाइनअप है जिसमें आपने आप आवेश खान को ट्रेड कर लिया लखनऊ से, देवदत्त पडिक्कल को दे दिया, अच्छी बात है, हमने शुभम दुबे को ऐड कर लिया। आपको चाहिए पावर हिटर, आपको गेम बनाने वाला नहीं चाहिए, वो तो आपका बटलर कभी रोल प्ले कर दे, कभी आपका संजू सैमसन प्ले कर दे, हैटी आपके पास है ही।
तो इतना अच्छा बैटिंग लॉट है, उसमें आपको ऐसा बैटर नहीं चाहिए जो गेम चलाए, आपको चाहिए जो गेम उड़ा उधेड़ के रख दे। वो शुभम दुबे कर सकता है, वो रोवमैन पावेल कर सकता है, वो टॉम कॉलर कैडमोर कर सकता है। और राजस्थान में हमने जिस तरीके से विकेटें भी देखी थी, पटाखा विकेटें भी मिली, तो कहीं ना कहीं राजस्थान अपनी स्ट्रेंथ पर जा रहा है। अब इनको बस यही है कि भाई अपनी बेस्ट इलेवन कैसे असेंबल करें हम, क्योंकि आपके पास ट्रेंट बोल्ट है, यूजी है, अश्विन है, यूजुअली यही आपके खेल रहे हैं लगातार। अब आपके पास बाकी ऑप्शंस क्या हैं? आपके पास सैनी है, आवेश खान को आपने ट्रेड करा है, नैंड्रे बर्गर आपके ट्रेंट बोल्ट के बैकअप हैं और प्रसिद्ध कृष्णा है। मैं आपको जेन्युइनली बताऊं, इतना सॉलिड बॉलिंग ग्रुप आपको हर टीम में नहीं मिलेगा। सब टीम चाह रही है यार, यार हम पे ना डोमेस्टिक फास्ट बॉलर्स की कमी है, यार हम पे ना ओवरसीज फास्ट बॉलर्स की कमी है। इस टीम पे कमी कुछ नहीं है। कौन किन टी, कौन सी टीम ऐसा असेंबल कर सकती है जिसमें आपको जैम्पा, अश्विन, यूजी नजर आ जाए? तो कहीं ना कहीं बॉलिंग में सॉर्टेड है, बैटिंग में सॉर्टेड है। इट्स ऑल अबाउट, जैसा आप सीएसके की बात करते हो, जैसा आप मुंबई इंडियंस की बात करते हो, आपको वो चैंपियनशिप डीएनए लाना पड़ेगा कि यार वी आर सीरियल विनर्स। आप कहते हो ना सीरियल विनर्स, यार ये टीम तो जीतना जानती है, चार में से चार जीतने होंगे जीत जाएगी। राजस्थान लेटर स्टेजेस पर जब आपके मस्ट विन मैचेस आते हैं वहां पैनिक करती है, तो उसके लिए आपको कोर मजबूत करना पड़ेगा। तेरह प्लेयरों का ग्रुप बनाओ, उनको ही बैक करो, उनमें से ही रोटेट करके ग्यारह को खिलाओ। Rajasthan I feel on paper तो ये team, this team is as good as any team in IPL. It's all about कि आप एक साथ जेलअप करके परफॉर्म कैसे करते हो, दैट्स इट. इंडिविजुअली मैं नाम रेट करूंगा, बहुत अच्छी टीम है, आप खुद भी इसको बहुत अच्छा रेट करोगे। कौन टीम कम रख देगा भाई, जिसमें आपके बटलर हो, यशस्वी ओपन कर रहे हो, बीच में आपके पास हेटी हो, सैमसन हो, और फिर आपने जो रोवमैन पावेल दुबे को पिक करा है, कोई भी इस टीम को हल्का नहीं बताएगा। इट्स ऑल अबाउट आप क्लिक कैसे करते हो। सनराइजर्स की पिछली बार की टीम कितनी तगड़ी लग रही थी, ब्रूक है वहां पर, क्लासन है, मार्करम है, अभिषेक है वहां पर, त्रिपाठी जी हैं, बहुत सॉलिड ग्रुप था, अब्दुल समद था, लेकिन नहीं क्लिक कर पाई। सो इट्स ऑल अबाउट कि ये टीम अगर क्लिक ना कर पाए तो बड़ा अनफॉर्चुनेट होगा भाई। ऑन पेपर अगर मैं Squad का एनालिसिस करूं, मुझे इस टीम में कोई कमी नहीं लग रही है और मैंने आपको एक एक एस्पेक्ट पर बात करके बता दी है। Strong top order, balance middle order, quality spinners and power packed fast bowling attack, almost perfect team. Let's see कि ये टीम ipl 2024 में किस तरीके से परफॉर्म करती है। फिलहाल ये था rajasthan royals का Squad Analysis. SWOT Analysis भी करा, आपको स्ट्रेंथ्स बताई, वीकनेस इनका मिडल ऑर्डर ही था जहां पर आपके थोड़े से वल्नरेबल थे, आपके पड्डिकल हो गए, पर आपकी परफॉर्मेंसेस नहीं आ रही थी। ध्रुव जुरेल बेचारा इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आ रहा था। मुझे लगता है इस बार इन्होंने वो चीजें रेक्टिफाई कर दी हैं। इस बार ये ऑल आउट अटैक के साथ जाएंगे, बॉलिंग इनके पास तगड़ी है, प्लानिंग एंड एग्जीक्यूशन परफेक्ट हुआ। Rajasthan is a definitely top four team for me, मुझे ऐसा लगता है। लेट्स सी ये टूर्नामेंट में किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये एनालिसिस पसंद आया हो तो प्लीज Sports Hour को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।